नमस्कार दोस्तों, Priyanka The Kitchen Queen में आपका स्वागत है। आज हम सीखेंगे शानदार मैगी समोसे बनाना। अगर आप चैनल पे नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, बेल आइकॉन को प्रेस करें, जिससे सबसे पहले हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। इसके लिए हमें चाहिए दो पैकेट मैगी, 200 ग्राम मैदा, थोड़ा बारीक कटा हुआ शिमला मिर्च, थोड़ा बारीक कटा हुआ गाजर, थोड़ा अजवाइन और काले तिल, हाफ टी स्पून काली मिर्च, वन टेबल स्पून नमक, टू टेबल स्पून देसी घी, थोड़ा ग्रेट किया हुआ अदरक, थोड़ा बारीक कटा हुआ हरी मिर्च, धनिया पत्ता, पानी और तेल। इसके बाद में सबसे पहले हम एक पैन में थोड़ा तेल डालेंगे और तेल को गर्म कर लेंगे। तेल गर्म होने के बाद में हम इसके अंदर जीरा डाल देंगे, हरी मिर्च और अदरक डाल लेंगे और इनको हल्का सा पकाएंगे। इसके बाद में हम इसके अंदर बारीक कटा हुआ गाजर डालेंगे और गाजर को हम एक मिनट इस तरह से लगातार चलाते हुए पका लेंगे। इसके बाद में हम इसके अंदर नमक डाल देंगे और उसको अच्छे से मिलाएंगे। इसके बाद में हम गाजर को चेक करके देख लेंगे। अगर गाजर हल्की सी पक जाती है, इसके बाद में हम इसके अंदर शिमला मिर्च डाल देंगे, काली मिर्च डाल लेंगे और इसको अच्छे से मिलाएंगे। इसके बाद में हम इसको शिमला मिर्च को सॉफ्ट होने तक पका लेंगे। इसके बाद में हम इसके अंदर मैगी डाल लेंगे। मैगी के हम ज़्यादा टुकड़े नहीं करेंगे, मैगी को हल्का सा तोड़ लेंगे और इस प्रकार से डाल लेंगे। इसके बाद में हम इसके अंदर थोड़ा पानी डालेंगे, थोड़ा मैगी मसाला डालेंगे। मसाले आप अपनी पसंद से थोड़ा कम या ज़्यादा कर सकते हैं। ध्यान रखें, पानी हमें इसमें ज़्यादा नहीं डालना है, पानी हमें इसमें थोड़ा कम ही रखना है। इसके बाद में हम इसको बीच में इस प्रकार से चला देंगे और इसको वापस से कवर करके पका लेंगे। इसे हमें ज़्यादा गीला नहीं रखना है, इसको हमें थोड़ा सूखा ही रखना है। इसको हम नाइन्टी परसेंट ही पकाएंगे, टेन परसेंट ये samosa फ्राई करने के टाइम में पक जाएगी। यहाँ आप देख सकते हैं इसको हमने नाइन्टी परसेंट पका लिया है। इसके बाद में हम मैगी को ठंडा होने के लिए रख देंगे। जब तक मैगी ठंडी होती है तब तक हम समोसे बनाने के लिए सबसे पहले आटा लगा लेंगे। आटा लगाने के लिए हम एक बर्तन में थोड़ा मैदा डाल लेंगे, नमक डाल लेंगे, अजवाइन और काले तिल डाल लेंगे। अगर आपके पास तिल हैं तो आप इसमें डाल लें, नहीं तो आप इनको स्किप भी कर सकते हैं। इसके बाद में हम इसके अंदर देसी घी डाल लेंगे और इसको अच्छे से मिलाएंगे। इस प्रकार से हम इसको अच्छे से मिला लेंगे।
आप चाहें तो घी की जगह इसमें रिफाइंड तेल का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। इसके बाद में हम इसके अंदर थोड़ा थोड़ा पानी डालेंगे और इसका हार्ड आटा लगा के तैयार कर लेंगे। पानी हमें इसमें एक साथ ज़्यादा नहीं डालना है। इसके अंदर हम थोड़ा थोड़ा पानी डालेंगे और इसका सख्त आटा लगा के तैयार कर लेंगे। इसके बाद में हम इसको कवर करके दस मिनट के लिए रख देंगे। दस मिनट के बाद में हम इसको वापस से एक बार अच्छे से गूँथ लेंगे। इसके बाद में आटे में से हम थोड़ा सा आटा अपने हाथों में लेंगे और इसको इस प्रकार से कर लेंगे। इसके बाद में हम इसको बेल लेंगे। इसको हमें पूरा गोल नहीं बेलना है, इसको हमें हल्का सा ओवल टाइप में रखना है। आप देख सकते हैं इस प्रकार से हम इसको बेल लेंगे। बेलने के बाद में हम इसको दो बराबर हिस्सों में कट कर लेंगे। इसके बाद में हम इसको इस प्रकार से वापस से बेलन से बेल लेंगे। यहाँ आप देख सकते हैं बेलने के बाद में हम इसको इस प्रकार से जिस साइड से हम इसको कट करेंगे उस साइड से हम इसके ऊपर पानी लगा लेंगे और इसको इस प्रकार से चिपका लेंगे। इसके बाद में हम इसको अंदर की साइड से भी अच्छे से चिपका लेंगे। इसके बाद में हम इसकी पीछे वाली साइड को हल्का सा चपटा कर लेंगे और इसको इस प्रकार से पकड़ लेंगे। इसके बाद में हम इसके अंदर मैगी मसाला डालेंगे। मैगी मसाला डालने से पहले हम इसको एक बार अच्छे से चेक कर लेंगे कि ये चिपका है कि नहीं चिपका। इसके बाद में हम इसको इस प्रकार से एक बार फोल्ड करेंगे और इसको आगे ही साइड में ला के इस प्रकार से चिपका देंगे। यहाँ आप देख सकते हैं इस प्रकार से हम इसको अच्छे से चिपका देंगे। इसके बाद में हम इसको हल्का हल्का इस प्रकार से सेट कर देंगे। इसी प्रकार से हम बाकी के बचे हुए समोसे भी बना के तैयार कर लेंगे। चिपकाने से पहले हम इसके साइड में पानी लगा लेंगे और इसको अच्छे से चिपका लेंगे। इस प्रकार से पहले हम इसको रोटी के साइज़ का बढ़ा लेंगे। इसके बाद में हम इसके ऊपर इस प्रकार से अंगुलियों से पानी लगा देंगे। मसाला भर के हम इसको अच्छे से चिपका लेंगे। पहले हम सारे समोसों में मसाला भर के तैयार कर लेंगे। उनके बाद में हम इनको फ्राई करेंगे। अगर आपके पास टाइम है तो आप उनको 20 से 25 मिनट रख सकते हैं। अगर आपके पास टाइम नहीं है तो डायरेक्ट मसाला भरने के बाद में आप उनको फ्राई कर सकते हैं। इसके बाद में हम एक कढ़ाई में तेल डाल लेंगे और तेल को गर्म कर लेंगे। तेल गर्म होने के बाद में हम इसको इस प्रकार से चेक कर लेंगे। अगर तेल अच्छे से गर्म है तो गैस की फ्लेम को हम लो कर देंगे और उसके बाद में हम इस प्रकार से एक एक करके इसमें समोसे डाल लेंगे और उनको फ्राई कर लेंगे। दो तीन मिनट हम इसको लो फ्लेम पे फ्राई करेंगे। इसके बाद में हम फ्लेम को मीडियम कर देंगे और मीडियम फ्लेम पे हम इसको लगातार चलाते हुए गोल्डन ब्राउन कलर आने तक फ्राई कर लेंगे। अगर हम इसको हाई फ्लेम पे फ्राई करेंगे तो ये बाहर से पक जाएंगे और अंदर से कच्चे रह जाएंगे। यहाँ आप देख सकते हैं इस प्रकार से हम इसको गोल्डन ब्राउन कलर आने तक फ्राई करेंगे।
इसके बाद में हम इनको एक प्लेट में निकाल लेंगे और बाकी के बचे हुए समोसे भी इसी प्रकार से फ्राई करके तैयार कर लेंगे। यहाँ समोसे बनाने के लिए हमने रिफाइंड ऑयल का यूज़ किया है। आप चाहें तो सरसों के तेल में भी ये समोसे बना के तैयार कर सकते हैं। इसी प्रकार से हम बाकी के बचे हुए समोसे भी फ्राई करके तैयार कर लेंगे। यहाँ आप देख सकते हैं हमने यहाँ समोसे बना के तैयार कर लिए हैं और ये बहुत ही शानदार और स्वादिष्ट बन के तैयार हुए हैं। इनको आप ग्रीन चटनी के साथ, चाय के साथ, किसी के साथ भी सर्व कर सकते हैं या फिर आप इनको वैसे भी खा सकते हैं। तो चलिए हम एक समोसे को कट करके देखते हैं। यहाँ आप देख सकते हैं समोसे के अंदर मैगी मसाला बहुत ही अच्छे से भरा है और ये बहुत ही क्रंची और स्वादिष्ट बन के तैयार होते हैं। बच्चों को ये बेहद पसंद आते हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो आप भी इस रेसिपी को एक बार घर में ज़रूर ट्राई करें। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, बेल आइकन को प्रेस करें, जिससे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे।